नारी तुम केवल श्रद्धा हो, विश्वास रजत नग पग तल में, पीयूष स्रोत सी बहा करो जीवन के सुंदर समतल में। और एक और बात कही जाती है, अबला जीवन हाय तुम्हारी यही कहानी, आंचल में है दूध और आँखों में पानी। या फिर ये एक और कहावत है कि बचपन में पिता के अनुसार स्त्री को चलना है, यानी बेटी को चलना है, और युवावस्था में पति के अनुसार चलना है और वृद्धावस्था में पुत्र के अनुसार चलना है। ऐसे बहुत सारे नियम हैं जो स्त्रियों के लिए बनाए गए हैं, न केवल भारतीय समाज में बल्कि प्रत्येक समाज में। शायद जब ये नियम बनाए गए होंगे तो स्त्रियों की सुरक्षा को ध्यान में रखकर बनाए गए होंगे, उनके हित के लिए बनाए गए होंगे। लेकिन ज़्यादातर जो फेमिनिस्ट राइटर्स हैं, फेमिनिस्ट ऑथर्स हैं, उनको लगता है कि ये गैर ज़रूरी बंधन है, एक पेट्रियार्कल सोसाइटी के द्वारा लगाई गई बंदिशें हैं जिनको हमें स्वीकार नहीं करना है, जिनके ख़िलाफ़ हमको खड़े होना है, विद्रोह करना है। तो ऐसी ही एक लेखिका हैं, कवयित्री हैं Kamala Das. माधवी कुट्टी नाम से वो मलयालम में लिखती हैं और इंग्लिश में Kamala Das नाम से लिखती हैं। उनका नाम कमला सुरैया भी है, बाद में उन्होंने इस्लाम धर्म ग्रहण कर लिया था। यहाँ जो पोएम आज हम पढ़ने जा रहे हैं, एन Introduction, वो भी इसी प्रकार की एक कविता है जिसमें वो विद्रोह कर रही हैं उन लोगों के ख़िलाफ़ या फिर समाज के ख़िलाफ़ जो इंस्ट्रक्शन देता है, निर्देश देता है कि आपको ये करना चाहिए, वो नहीं करना चाहिए। ये कुछ डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस हैं जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं इस पोएम पर based. What are the various compulsions, यानी वो विभिन्न कंपल्शंस क्या हैं। कंपल्शंस माने जब आपको फोर्स किया जाता है किसी काम के लिए, मजबूर किया जाता है, फेस्ड बाय विमेन, जो कि औरतों को जिनका सामना करना पड़ता है। जब कंपल्शन आप ज़बरदस्ती कह सकते हैं, तो वो कौन सी ज़बरदस्तियाँ हैं जिनका औरतों को सामना करना पड़ता है, एज डिपिक्टेड, जैसा कि वर्णन किया गया है इन द पोएम, इस कविता में, an Introduction by Kamala Das. तो आ, मैंने आपको बताया कि विभिन्न प्रकार की कंपल्शंस हैं कि बचपन से ही आपको सिखाया जाता है कि आप लड़की हो, आपको ये करना है और लड़कों को वो करना है, या फिर स्त्री जब आप बनते हैं आ, तो आपको ये करना है, ऐसे चलना है। तो काफ़ी सारे नियम हैं। तो कौन-कौन से कंपल्शंस इस कविता में बताए गए हैं Kamala Das के द्वारा। तो जब आप पोएम पढ़ेंगे तो इन क्वेश्चंस को दिमाग में रखेंगे। दूसरा क्वेश्चन देखिए, discuss the elements of confessional poetry. Confess माने स्वीकार करना कि हम हमारे साथ ये हुआ है, ये हमने किया है, तो वो कन्फेशनल पोइट्री कहलाती है। यानी अपनी लाइफ में जो आपके साथ घटित हुआ है उसको आप स्वीकार करते हैं, उसका आप वर्णन करते हैं, लोगों को बताते हैं, तो वो कन्फेशनल पोइट्री कहलाती है। तो कन्फेशनल पोइट्री के एलिमेंट्स जो हैं इस पोइम में एन Introduction में, वो डिस्कस कीजिए। तीसरा क्वेश्चन है on what grounds does Kamala Das defend her use of English तो किन ग्राउंड्स पर, यानी किस आधार पर Kamala Das डिफेंड करती हैं अपने इंग्लिश के यूज़ को? वो इंग्लिश में लिखती हैं तो वो किस तरीके से डिफेंड करती हैं as a medium of expression expression माने अभिव्यक्ति होती है और मीडियम माने माध्यम। तो अभिव्यक्ति के एक माध्यम के तौर पर उन्होंने इंग्लिश को अडॉप्ट किया है तो इस बात को वो कैसे डिफेंड करती हैं? इस पोइम में वो कहती हैं कि लोग उनसे मना करते हैं कि इंग्लिश में मत लिखो। हालाँकि मुझे नहीं लगता कि कोई भी आपसे मना करेगा कि आप इंग्लिश में मत लिखो या इंग्लिश मत पढ़ो। कोई आ, <laughs> मैंने तो कभी ऐसा फेस नहीं किया। बचपन से ही इंग्लिश को पढ़ा है, अभी भी पढ़ रही हूँ तो कभी ऐसा कुछ सुनने को नहीं मिला कि आप इंग्लिश मत पढ़िए। हाँ अपनी भाषा पढ़िए, हिंदी मैं खूब पढ़ती हूँ और लेकिन ऐसा कभी मना तो नहीं किया गया। हो सकता है Kamala Das को किसी ने मना किया हो तो उन्होंने यहाँ ज़िक्र किया है इस पोइम में। और अब हम आते हैं पोइम पर। जैसा कि आप देख रहे हैं फ्री वर्स में लिखी हुई है, कोई राइम स्कीम नहीं है यहाँ पर। तो जैसे हम किसी से बात कर रहे हों, अपनी मन की बात शेयर कर रहे हों तो वैसे ही Kamala Das ने अपने मन की बात यहाँ शेयर की है। जब हम किसी से बात कर रहे होते हैं तो वहाँ कोई राइम स्कीम तो होती नहीं है। जैसे हम बोलते जाते हैं तो वैसे ही Kamala Das यहाँ पर बोल रही हैं, अपने मन की बात बता रही हैं। कभी गलती से मैं Kamala Das की जगह कमला मार्कंडेय बोल जाऊँ तो माफ़ कीजिएगा, क्योंकि अभी अभी मैंने नेक्टर इन अ सीव पढ़ाया था तो कमला मार्कंडेय मेरे जुबान पर चढ़ी हुई हैं। चलिए शुरू करते हैं। I don't know politics, मैं राजनीति के बारे में नहीं जानती, राजनीति नहीं जानती, बट नो the names, लेकिन नाम जानती हूँ, ऑफ those in power, उन लोगों के नाम जो कि पावर में हैं, सत्ता में हैं, पॉलिटिक्स में हैं, एंड can repeat them, और मैं उन नामों को दोहरा सकती हूँ, लाइक डेज ऑफ वीक, जैसे कि एक सप्ताह के दिन होते हैं, संडे मंडे ट्यूसडे, ये हमारी जुबान पर चढ़े हुए होते हैं, आप नींद में से जगा के बोलिए हमको तो हम बोल देंगे। तो वैसे ही मैं उन नामों को दोहरा सकती हूँ जो लोग पॉलिटिक्स में हैं। और नेम्स ऑफ मंथ्स, या फिर हमसे कोई ये कहे कि भाई महीनों के नाम सुनाओ तो जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल हम सुनाते चले जाएँगे। बिगिनिंग विद नेहरू, नेहरू से शुरुआत करते हुए, यानी भारतीय राजनीति में आज़ादी के बाद जो एक नेता के नाम शुरू होते हैं तो वो नेहरू से शुरू होते हैं, पंडित जवाहरलाल नेहरू, या फिर आप मोतीलाल नेहरू से शुरू कर सकते हैं उनके पिताजी से। तो नेहरू का मतलब यहाँ जवाहरलाल नेहरू भी हो सकता है, मोतीलाल नेहरू भी हो सकता है।
I am Indian, मैं भारतीय हूँ। वेरी ब्राउन, जो मेरा कलर है बहुत ब्राउन है, हम भारतीयों के कलर ऐसे ही होते हैं, देखिए मेरा भी ब्राउन है। <laughs> तो very brown, born in Malabar, Malabar में पैदा हुई हूँ। तो उधर साउथ की तरफ थोड़ा और कॉम्प्लेक्शन डाउन हो जाता है क्योंकि वहाँ ह्यूमिडिटी बहुत हो रहती है। I speak three languages, मैं तीन भाषाएं बोलती हूँ। अब इसमें एक तो मलयालम हो गई क्योंकि वो केरला से हैं, एक इंग्लिश हो गई, तीसरी हिंदी हो सकती है, मुझे पक्का नहीं मालूम। राइट इन टू, और दो भाषाओं में लिखती हूँ, तो एक तो वो मलयालम में लिखती हैं, दूसरा इंग्लिश में लिखती हैं। ड्रीम इन वन, और जो सपने देखती हूँ वो एक ही भाषा में देखती हूँ। तो जो हमारी मदर टंग होती है अक्सर हम उसी में सपने देखते हैं। हम भले ही लिखें पढ़ें, इंग्लिश हम पढ़ते हैं और जब क्लास में होते हैं तो बोलते भी हैं, लेकिन जो हमारे सपने आते हैं वो हमारी मदर टंग में ही आते हैं। तो ये जो सपने देखती होंगी वो मलयालम में देखती होंगी। Don't write in English, English में मत लिखो, अंग्रेजी में मत लिखो, they said, उन्होंने कहा, यानी लोग मुझसे कहते हैं कि इंग्लिश में मत लिखो। English is not your mother tongue, अंग्रेजी आपकी मातृभाषा नहीं है, है ना, मादरी जुबान नहीं है। तो ऐसा लोगों ने कहा। तो एक क्वेश्चन था, मैंने आपको शुरू में ही डिस्कस किया था, अब आप उसका आंसर यहाँ देखिए कि वो क्या जवाब देती हैं जब लोग उनसे कहते हैं कि भाई ये तुम्हारी मादरी ज़ुबान नहीं है तो इंग्लिश में मत लिखो, अंग्रेज़ी भाषा विदेशी भाषा है। तो वो कहती हैं, जवाब देती हैं इन लोगों को, why not leave me alone, आप मुझे अकेला क्यों नहीं छोड़ देते। क्रिटिक्स, जो आलोचक लोग हैं, फ्रेंड्स, दोस्त लोग हैं, विजिटिंग कजिन्स, मैं उससे मिलने आने वाले जो मेरे चचेरे तयरे फुफेरे ममेरे भाई बहन हैं, कज़न का मतलब इतने सारे तरीके के भाई बहन होते हैं, तो जो भी मिलने आते हैं मुझसे कहते हैं इंग्लिश में मत लिखो भाई, अपनी मदर टंग में लिखो। एवरी वन ऑफ यू, आप सभी लोग, प्रत्येक आप में से मुझे अकेला छोड़ दो। Why not let me speak, यानी आप मुझे बोलने क्यों नहीं देते, इन एनी लैंग्वेज, किसी भी भाषा में, I like, जो मुझे पसंद है। The language I speak, जो भी भाषा मैं बोलती हूँ, बिकम्स माइन, वो मेरी बन जाती है, है ना। हम किसी भी भाषा में बोलने लगते हैं तो वही हमारी भाषा बन जाती है। It's distortions, distortion होते हैं ग्रामेटिकल जो तोड़ मरोड़ होती है, डिस्टॉर्ट माने होता है किसी चीज़ को तोड़ना मरोड़ना, मैनिपुलेट करना, तो इसके जो भी कॉम्प्लेक्सिटीज़ हैं भाषा की, इट्स क्वीरनेस, क्वीरनेस में स्ट्रेंजनेस, अजीब जो तरीका होता है, जैसे इंग्लिश जो लैंग्वेज बोली किसी और तरीके से जाती है, लिखी और तरीके से जाती है, स्पेलिंग्स का यहाँ बड़ा लफड़ा होता है जो कि हिंदी में नहीं होता, संस्कृत में नहीं होता, अदर लैंग्वेजेस में स्पेलिंग्स का जो प्रॉब्लम है वो नहीं होती, ये केवल इंग्लिश में है। तो इसकी जो डिस्टॉर्शंस हैं, क्वीरनेस हैं, यानी इसकी जो जटिलताएँ हैं और इसकी जो अजीब तरीके हैं, ऑल माइन, वो सभी मेरे बन जाते हैं, माइन एलोन, केवल मेरे, यानी आपको क्या लेना देना। It is half English half Indian, funny perhaps. हम जो इंग्लिश बोलते हैं, हमारा प्रोनाउंसिएशन अलग होता है इंडियंस का, इंडियन तरीके का होता है। चाइनीज़ जब इंग्लिश बोलते हैं वो अलग तरीके से बोलते हैं, ब्रिटिशर्स जब इंग्लिश बोलते हैं वो अलग तरीके से बोलते हैं, अमेरिकन्स का एक्सेंट तो भैया नॉर्मली तो पल्ले नहीं पड़ता। शुरुआत में जब हम अमेरिकन इंग्लिश सुनते हैं तो वो समझ में ही नहीं आती, आपको बहुत अपने कानों को ट्रेन करना पड़ता है अमेरिकन इंग्लिश समझने के लिए। तो हमारी जो इंग्लिश होती है वो हाफ इंग्लिश हाफ इंडियन होती है। फनी परहैप्स, शायद बड़ी फनी तरीके की होती है। अब जब अमेरिकन हमारी इंग्लिश सुनेगा तो वो कहेगा अरे ये क्या बोल रहे हैं, उसको फनी लगेगी। आ, तो इसमें शर्माने की कोई बात नहीं है, क्योंकि वो भी जब हिंदी बोलेंगे तो हमारी तरह नहीं बोलेंगे, है ना। हम अगर इंग्लिश उनकी तरह नहीं बोल पाते, अमेरिकन्स की तरह हमारा प्रोनाउंसिएशन नहीं है, तो कोई शर्म की बात नहीं, क्योंकि उनका प्रोनाउंसिएशन हिंदी का हमारे जैसा नहीं होता। तो funny perhaps but it is honest, लेकिन ये ईमानदारी से भरा हुआ है। It is as human as I am human. तो मेरी जो अंग्रेजी भाषा है वो इतनी ही इंसानियत से भरी हुई है जितना कि मैं खुद इंसान हूँ। Don't you see, क्या आप नहीं देखते? It voices, it यानी कि इंग्लिश, इंग्लिश लैंग्वेज, वॉइसेस माने आवाज़ देती है, एक मतलब एक्सप्रेशन देती है माई जॉयज, मेरी खुशियों को, माई लॉन्गिंग्स, लॉन्गिंग माने इच्छाएं, डिजायर्स, तो मेरी इच्छाओं को, माई होप्स, मेरी उम्मीदों को, है ना, my expectations, and it is useful, और ये उपयोगी है, टू मी, मेरे लिए। कितनी उपयोगी है? As cawing is to crows. बहुत खूबसूरत सिमिली है कि क्याओ माने काँव काँव करना, तो कौओं के लिए जैसे उनकी भाषा क्या होती है, काँव काँव, तो उतनी ही उपयोगी है ये इंग्लिश लैंग्वेज मेरे लिए जितनी कि क्रोज के लिए, कौओं के लिए काव काव करना होता है। और रोरिंग, रोरिंग माने दहाड़ना, टू the lions, शेरों के लिए, तो शेरों की जो भाषा है वो रोरिंग है, तो वो उनके लिए जितनी यूजफुल है उतनी इंग्लिश मेरे लिए यूजफुल है। It is human speech, ये इंसानी भाषा है, है? तो कोई भी भाषा इंसानी भाषा ही होती है। हम हिंदी हमारी इंसानी भाषा है, तमिल है इंसानी भाषा है, तो वैसे ही इंग्लिश भी इंसानी भाषा है। The speech of the mind, ये स्पीच है यानी एक्सप्रेशन है, अभिव्यक्ति है ऑफ the mind, दिमाग की। तो हमारे दिमाग में कुछ आइडियाज़ होते हैं, हम जो कि हम दूसरों को कन्वे करना चाहते हैं, अपने दिमाग में जो चल रहा है वो हम दूसरों तक पहुंचाना चाहते हैं, तो उसका एक मीडियम है लैंग्वेज। तो the speech of the mind, ये हमारे दिमाग की भाषा है, बोली है, that is जो कि है हियर, यहाँ है, एंड not there, और वहाँ नहीं है, मतलब मेरे पास है, आपके पास नहीं है। अ माइंड, एक दिमाग, that seize, जो देखता है, एंड हियर्स, और सुनता है, एंड is aware, और जागरूक है। Not the deaf blind speech of trees in the storm of monsoon clouds और of rain और the incoherent mutterings of the blazing funeral pyre. लंबा सेंटेंस है, देखिए। Not the deaf, deaf means होता है बहरा, जो सुन नहीं पाता, ब्लाइंड मीन्स अंधा, जो देख नहीं पाता। स्पीच यानी आवाज़, ऑफ ट्रीज पेड़ों की, तो जो साउंड है वो तो पेड़ों की भी होती है, एक हमारा स्पीच भी होता है, है ना, हम सुनते हैं, समझते हैं, बोलते हैं, और एक आवाज़ पेड़ों की होती है इन स्टॉर्म, जो कि वो तूफान के समय करते हैं, ऑफ मानसून, मानसून या फिर मानसून क्लाउड्स की आवाज़, और ऑफ रेन या फिर बारिश की आवाज़। तो हमारी आवाज़ में ये चौथी वाली आवाज़ भी देख लीजिए, चौथी आवाज़ किसकी है, the incoherent, यानी जिसमें कोई कोहेरेंस नहीं होती, जिसमें कोई सिम्फनी नहीं होती, वो आवाज़ ऑफ मटरिंग्स यानी बड़बड़ाने की, of the blazing funeral pyre, blazing माने जलती हुई, फ्यूनरल पायर होती है चिता की आग। तो जब चिता की आग जल रही होती है तो लकड़ियाँ जलते हुए आवाज़ करती है ना, उनके टूटने की, चटकने की आवाज़ आती है, तो वो इनकोहेरेंट मटरिंग्स है, तो वो भी एक आवाज़ है। बारिश की टप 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 आवाज़ होती है, वो भी एक आवाज़ है। मानसून क्लाउड्स गरजते हैं, उनकी भी एक आवाज़ होती है। और स्टॉर्म में, तूफान के समय पेड़ों की भी एक आवाज़ होती है। तो इन आवाज़ों को Kamala Das ने बोला है डीफ ब्लाइंड स्पीच, यानी बहरी अंधी आवाज़, क्योंकि ये भी बोलते हैं लेकिन ना तो ये सुन सकते हैं ना ये देख सकते हैं, तो इनकी आवाज़ में कोई इंटेलिजेंस नहीं होती, यानी इंटेलेक्ट नहीं होती जो इंसानों के पास होती है, ब्रेन इंसानों के पास होता है, तो वो जब बोलते हैं उस ब्रेन का यूज़ करके बोलते हैं। लेकिन ट्रीज़ की जो आवाज़ है या मानसून क्लाउड्स की आवाज़ है, रेन की आवाज़ है या फिर चिता की आग की आवाज़ है, जो लकड़ियाँ चटकने की आवाज़ है, इनमें ब्रेन नहीं होता है। तो ये सोच समझ कर निकाली गई आवाज़ें नहीं होती, जबकि इंसान की आवाज़ ब्रेन के माध्यम से निकलती है। तो वो ये कहना चाहती हैं कि मैं एक जीता जागता इंसान हूँ और जो मेरा एक्सप्रेशन है वो मेरे ब्रेन के द्वारा कमांडेड है, ब्रेन से गवर्नड है, ना कि ये जो लाइफलेस थिंग्स हैं उनकी जैसी आवाज़ है। लाइफलेस तो नहीं होते, जैसे ट्रीज़ भी लाइफलेस तो नहीं होते, लेकिन उनके पास ब्रेन नहीं होता, वो ये कहना चाहती हैं। अब देखिए, एक बात यहाँ ख़त्म होती है, एक और दूसरी बहुत इम्पोर्टेंट बात, हालाँकि ये सारी ही बातें उन्होंने अपनी लाइफ से, अपने एक्सपीरियंस से ही बताई हैं। और एक अगली बात है जो उनकी मैरिज थी वो टीनेज में हो गई थी बहुत जल्दी, फिफ्टीन ईयर्स की एज में, और वो एक फेल्योर थी, यानी असफल शादी थी। तो देखिए, I was child, मैं बच्ची थी, एंड लेटर और बाद में they told me, उन्होंने मुझे बताया, आई ग्रू, कि मैं बड़ी हो गई हूँ, यानी सोसाइटी ये डिसाइड करती है कि आप बड़े हो गए हैं। बिफोर I for, अच्छा, क्योंकि I became toll, मैं लंबी हो गई। जो तब जब टीनेज में आते हैं, फिफ्टीन ईयर्स की एज में आती हैं लड़कियां, तो उनकी जितनी लंबाई बढ़नी होती है, हाइट, वो पूरी हो जाती है फिफ्टीन ईयर्स के अराउंड। तो फॉर I became toll, क्योंकि मैं लंबी हो गई। माई लिम्स स्वेल्ड, मेरे अंग फूल गए, मतलब फिजिकल डेवलपमेंट हो गया। And one or two places sprouted hair, और एक दो जगहों से बाल उगने लगे। When I asked for love, जब मैंने प्रेम मांगा, मोहब्बत मांगी, not knowing what else, not knowing क्योंकि मुझे मालूम नहीं था, टीनेज में हार्मोनल चेंजेस आते हैं तो अलग तरीके की एक मनोदशा हो जाती है, तो मैंने मोहब्बत मांगी, not knowing क्योंकि मुझे मालूम नहीं था, what else to ask, कि और क्या मांगूं, आस्क फॉर माने मांगना, कि एल what else यानी इसके अलावा और क्या मांगूं, ये मुझे मालूम नहीं था, तो मैंने मोहब्बत मांगी। He drew a youth of sixteen into the bedroom. अब आ, लेकिन उसके बदले क्या मिला, मेरे घर वालों ने या मेरे पिता ने एक सोलह साल का यूथ, युवक, बेडरूम में घसीट दिया। एंड क्लोज द डोर और दरवाज़ा बंद कर दिया। यानी अच्छा ये ही उसके लिए आया हुआ, उनके हस्बैंड के लिए, है ना? और अ यूथ ऑफ़ सिक्सटीन ये इन, इनके अपने लिए आया होगा तो यानी सोलह साल की एक युवती को बेडरूम में घसीट दिया और दरवाज़ा बंद कर दिया। He did not beat me हाँ इनके पति के लिए ही है ये। तो ही माने हस्बैंड तो इनकी शादी हो गई फिफ्टीन ईयर्स की एज में तो he did not beat me उन्होंने मेरी पिटाई नहीं की बट लेकिन माय सैड वुमन बॉडी जो मेरा दुखी औरत वाला शरीर था फीमेल बॉडी थी फेल्ट सो बीटन उसने महसूस किया कि जैसे उसको बहुत ज़्यादा पीटा गया हो। आप <clears throat> समझ सकते हैं कि वो क्या कहना चाह रही हैं, है ना? The weight of my breast and womb crushed me तो एक चेंज आता है शादी के बाद तो जो वेट था बढ़ गया मेरे ब्रेस्ट का वूम का, और उस वेट के नीचे, उस वज़न के नीचे जैसे मैं कुचल दी गई हूँ। आई श्रैंक मैं सिकुड़ गई पिटीफुली बहुत दयनीय तरीके से, है ना? तो अगर आप तैयार नहीं हैं किसी चीज़ के लिए और वो चीज़ आपके ऊपर लाद दी जाए, थोप दी जाए तो ये कंडीशन होती है जो कि इन्होंने महसूस की। और मैं बहुत दयनीय तरीके से सहम गई, सिकुड़ गई, डर गई। Then और फिर जब बहुत ज़्यादा आप बर्दाश्त कर लेते हैं तो बर्दाश्त की एक हद होती है, सीमाएँ होती हैं तो इन्होंने बर्दाश्त कर लिया, काफ़ी कुछ सह लिया और उसके बाद जैसे उनकी बाँध, सब्र का बाँध, पेशेंस का जो बाँध था वो टूट गया, तो फिर क्या हुआ? देन तब आई वोर अ शर्ट, मैंने शर्ट पहन ली, एंड माय ब्रदर्स ट्राउजर्स, और अपने भाई का पायजामा पहन लिया। कट माय हेयर शॉर्ट, मैंने अपने बाल, लंबे बाल काट कर छोटे कर दिए। एंड इग्नोर्ड, और बिल्कुल अनदेखी कर दी माय वुमनलीनेस, अपने स्त्रीत्व की, यानी औरत ज़ात की जो क्वालिटीज़ होती हैं वो मैंने एकदम से इग्नोर कर दी, और वो सारी क्वालिटीज़ यानी बाहर से देखने में, क्योंकि अंदर की क्वालिटीज़ आप नहीं बदल सकते, आप एक औरत हैं, इस बात को आप चाहे शर्ट पहन लें, चाहे बाल छोटे कर लें, है ना, पजामा पहन लें, जीन्स शर्ट पहन लें, उससे आप क्या, आप औरत हैं ये सच्चाई नहीं बदल जाती। आप सिर्फ उसको इग्नोर कर सकते हैं, अनदेखा कर सकते हैं, रहेंगे तो आप अंदर से औरत ही ना। तो मैंने ये किया कि अपनी पूरी जो वुमनलीनेस है, अपनी जो फीमेल क्वालिटीज़ हैं, उनको मैंने इग्नोर कर दिया।
ड्रेस इन साड़ीज, अरे भाई साड़ी पहनो। बी गर्ल, अरे लड़की की तरह, औरतों की तरह बिहेव करो। बी वाइफ, पत्नी की तरह बिहेव करो। They said, उन्होंने कहा, लोगों ने कहा कि भाई तुम शादीशुदा हो, साड़ी पहनो, औरतों की तरह रहो, ये क्या तरीका है? शर्ट पहन ली, पजामा पहन लिया, बाल छोटे कर लिए, हाँ? बी एम्ब्रॉयडरर, तो लड़कियों का काम क्या होता है भाई? घर का चौका चूल्हा करो, सिलाई कढ़ाई बुनाई ये काम करो, है ना। तो बी एम्ब्रॉयडर, सिलाई कढ़ाई करो। बी कुक, यानी खाना पकाओ, चौका चूल्हा करो। बी क्वेरलर विद सर्वेंट्स, या फिर जो घर में नौकरानियाँ आती हैं उनसे झगड़ो, जैसे करा जाता है घर में। फिट इन, तो जो माहौल है उसके अनुसार बिहेव करो, फिट हो जाओ इसमें, है ना। तो अगर आप शर्ट पहनेंगे, ट्राउजर्स पहनेंगे, बाल छोटे करेंगे तो आप फिट नहीं होते। एक सांचा है, एक उसमें आप फिट नहीं होते। तो आपको क्या करना है, अपने आप को उसमें फिट करना है। तो फिट हो जाओ उसमें, अपने आप को फिट करो। ओह बिलोंग, अरे बिलोंग माने जो जो पारिवारिक माहौल है, जो समाज का माहौल है, उसके अनुसार चलो। उसको बिलोंग माने संबंध रखना। तो आप क्या दिखेंगे, एनेक्रोनिज्म दिखेंगे, यानी आप उस तरीके से बिहेव नहीं कर रहे जैसे आपसे उम्मीद की जा रही है, जैसे करना चाहिए औरतों को, तो आप बिलोंग नहीं कर रहे हैं उस सोसाइटी को। तो आपको क्या करना है, बिलोंग करना है। क्राइड, चिल्लाए। The कैटेगोराइजर्स, कैटेगोराइजर्स जो इंसानों को दो कैटेगरीज में बांट देते हैं, मेल और फीमेल। हालांकि ये कैटेगरी नेचर ने खुद की हैं, कुछ लोगों को मेल बनाया, कुछ फीमेल बनाया, कुछ ट्रांसजेंडर्स भी हैं। तो कैटेगराइजर्स चिल्लाते हैं कि तुमको बिलोंग करना है फीमेल कैटेगरी को। Don't sit, मत बैठो, ऑन वॉल्स, दीवारों पर। भाई दीवारों पर चढ़ के मत बैठो, ये तो लड़के मर्द लोग झांकते हैं दूसरे उधर खिड़कियों से। और पीप, मत झांको, in through our lace draped windows, तो हमारी जो यानी पर्दे से ढकी हुई ड्रेपरी, पर्दों को बोलते हैं, लेस चढ़ी हुई, तो जो पर्दों से ढकी हुई खिड़कियां हैं उनमें से मत झांको, उनके पर्दे गिरे रहने दो। बी एमी और बी कमला, चाहे तुम एमी बन जाओ चाहे कमला बन जाओ, और बेटर स्टिल, या फिर इससे बेहतर ये होगा बी माधवी कुट्टी। तो मैंने आपको शुरू में ही बताया था कि वो मलयालम में माधवी कुट्टी नाम से लिखती हैं, तो और बेहतर ये होगा कि तुम माधवी कुट्टी रहो। It is time to choose a name, अब वक्त आ गया है कि तुम अपने लिए एक नाम चुन लो, अ रोल, एक भूमिका चुन लो।
Don't play pretending games यानी प्रिटेंडिंग माने एज्यूम कर लेना, ऐसे खेल मत खेलो जो कि तुमने अपने ऊपर ओढ़ लिए हैं, बनावटी हैं। तो तुम औरत हो, औरत की तरह रहो और वैसे ही कपड़े पहनो, वैसे ही बिहेव करो। और ये जो छोटे बाल रखना, ये मर्दों का काम है। शर्ट पहनना, पजामा पहनना, जीन्स शर्ट पहनना, ये मर्दों का पहनावा है। तो ये प्रिटेंडिंग गेम्स मत खेलो, वो काम मत करो जो मर्दों के लिए हैं। औरतों के लिए जो काम है, सिर्फ़ वो काम करो तुम, चौका चूल्हा करो और सिलाई कढ़ाई बुनाई करो, ये प्रिटेंडिंग गेम्स मत खेलो। Don't play at schizophrenia. Schizophrenia एक बीमारी है, एक मेंटल डिसऑर्डर है जिसमें कन्फ्यूज़न बहुत हो जाता है। अक्सर सिजोफ्रेनिया थोड़े लोग जो ज़्यादा बुज़ुर्ग हो जाते हैं उनको हो जाता है। तो एक सिजोफ्रेनिक की तरह बिहेव मत करो कि कंफ्यूज मत हो कि तुम मर्द हो या औरत, तो वैसा व्यवहार मत करो। और बी अ निम्फो, और ना ही तुम एक निम्फ की तरह बिहेव करो। तो जो निम्फ होती हैं बहुत खूबसूरत होती हैं और मर्दों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती हैं, तो वैसा भी व्यवहार मत करो। Don't cry embarrassingly loud, don't cry मत चिल्लाओ, एम्बेरसिंगली माने परेशान करने वाले तरीके से, शर्मिंदगी, शर्मिंदा करने वाले तरीके से, लाउड जोर जोर से, व्हेन जब जिल्टेड इन लव, जिल्ट माने दुत्कार दिया जाना, फटकार दिया जाना, झिड़क दिया जाना। तो जब तुमने मोहब्बत मांगी और किसी ने, मर्द ने तुमको झिड़क दिया, तो तुम शर्मिंदगी भरे तरीके से, मतलब जो औरतों को शर्माना चाहिए उस तरीके से मत चिल्लाओ। आई मेट अ मैन, मैं एक मर्द से मिली, लव्ड हिम, मैंने उससे मोहब्बत की। Call him not by any name, अब उसको किसी नाम से मत बुलाओ। यानी ये कहना चाहती हैं Kamala Das कि ये सभी मर्दों की फितरत है कि उनसे कोई औरत मिलती है, उनसे मोहब्बत करती है। अब call him not by any name, किसी नाम से मत बुलाओ, क्योंकि ये पूरी मर्द जात को यहाँ कह रही हैं। He is every man, वो एवरी मैन है, मतलब हर मर्द ऐसा है। Who wants, जो चाहता है, अ वुमन, एक औरत को, just as I am every woman, ठीक उसी तरीके से जैसे मैं एवरी वुमन हूँ। तो आ, सारी औरतें who seeks love, वो क्या चाहती हैं, मोहब्बत चाहती हैं। तो औरत मोहब्बत चाहती है और मर्द क्या चाहता है, बॉडी। तो ये डिफरेंस वो बताना चाहती हैं कि जो मेल थिंकिंग है, जो मेल आइडियोलॉजी है, उसके अनुसार जो वुमन है she is just a body, और वुमन क्या चाहती है, love, affection, emotional attachment.
इन हिम उसमें the hungry haste of rivers उसको जल्दबाजी है और वो उतना हेस्टी है जैसे नदियाँ होती हैं, वो भूखा है है ना फ़िज़िकल रिलेशंस का। और the ocean tireless waiting in me मतलब मेरे अंदर क्या है, यानी मर्द के अंदर क्या है the hungry haste of rivers in me मेरे अंदर क्या है, यानी औरत ज़ात के अंदर क्या है the ocean tireless waiting जैसे समंदर अंतहीन इंतज़ार करता रहता है, शांत रहता है, उसमें गहराई होती है। तो वो कहना चाहती हैं कि औरतों के अंदर एक गहराई होती है, एक शांत चित्त होता है और वो इमोशनल अटैचमेंट चाहती हैं, जबकि जो मर्द है वो फिजिकल अटैचमेंट चाहता है। Who are you तुम कौन हो? I ask मैं पूछती हूँ ईच एंड एवरी वन हर किसी को। The answer is और जवाब मिलता है it is I कि ये मैं हूँ। तो ये जो आई है, ये पेट्रियार्कल सोसाइटी में मर्दों का अहंकार है है ना? तो उनका कहना है it is I ये मैं हूँ, अहम। एवरीवेयर एंड एवरीवेयर हर जगह एनीवेयर एंड एवरीवेयर हर जगह हर जगह आई सी मैं देखती हूँ the one उसको who calls himself I जो अपने आप को मैं कहता है। तो मर्दों के अंदर एक अहम है, अहंकार है कि वही सब कुछ है, वही डिसाइड करेंगे कि औरतों को क्या करना है है ना। बचपन में पिताजी डिसाइड करेंगे कि बेटी को क्या करना है, फिर पति डिसाइड करेंगे पत्नी को क्या करना है, फिर बेटा डिसाइड करेगा कि माँ को क्या करना है। तो हर जगह हर समय वो देखती हैं कि एक वो है जो कहता है, अपने आप को आई कहता है, मैं, अहम, अहंकार, एरोगेंस। इन दिस वर्ल्ड, इस संसार में, ही is tightly packed, यानी वो, यानी कि मर्द, क्योंकि हर जगह पैट्रियार्कल सोसाइटी है, इसलिए उन्होंने पूरा वर्ल्ड को इसमें इंक्लूड किया है ना। बहुत कम जगहें ऐसी हैं जहाँ मैट्रियार्कल सोसाइटी होती है। कुछ ट्राइब्स में चलता है जहाँ जो लड़के हैं वो शादी होके लड़की के घर जाते हैं, तो वहाँ मैट्रियार्कल सोसाइटी होती है, जो वंश चलता है माँ के नाम पर चलता है। तो ऐसा रेयर सोसाइटीज़ में देखने को मिलता है, रेयर कम्युनिटीज़ में देखने को मिलता है, ज़्यादातर जो ट्राइबल सोसाइटीज़ हैं उसमें देखने को मिलता है। लेकिन ज़्यादातर जो आ, समाज है, जो ये संसार है, वो पैट्रियार्कल है। तो उन्होंने कहा इन this world इस संसार में ही is tightly packed वो ठूस ठूस कर भरे हुए हैं। लाइक the sword जैसे कि तलवार होती है इन इट्स शीथ अपनी म्यान में। तो म्यान जो बनाई जाती है वो बिल्कुल तलवार के साइज़ के हिसाब से बनाई जाती है। तलवार उसमें एकदम से टाइटली पैक्ड होती है, कसकर बंधी रहती है। तो ये पूरा संसार इसी अहम से, इसी आई से, इसी एरोगेंस से भरा हुआ है। It is I ये मैं हूँ who drink lonely drinks at twelve midnight in hotels of strange towns. It is I who laugh, it is I who make love and then feel shame. It is I who lie dying with a rattle in my throat. अब उस आई को काउंटरैक्ट करने के लिए अब Kamala Das कहती हैं कि मैं भी एक आई हूँ, यानी वो भी अपना एग्जिस्टेंस प्रूव करती हैं कि इस पैट्रियार्कल सोसाइटी में भी मेरा एक इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस है, मेरा खुद का एक अस्तित्व है। तो देखिए क्या कहती हैं वो, it is I, हाँ तो अब मैं भी हूँ वो आई, और ये आ, सब कुछ उन्होंने किया। वो कह रही हैं it is I, मैं भी मैं हूँ तो फिर जब तुम आई हो, जब तुम्हारे पास एरोगेंस है, जब तुम इंडिपेंडेंट हो, जब तुम जो चाहो वो कर सकते हो, तो मैं भी हूँ फिर, मैं भी जो चाहूँ वो कर सकती हूँ, मैं भी इंडिपेंडेंट हूँ। It is I who drink lonely, मैं हूँ जो अकेले शराब पीऊंगी। ड्रिंक्स एट ट्वेल्व, रात के बारह बजे शराब पीऊंगी, मिडनाइट इन होटल्स, होटल में, ऑफ स्ट्रेंज टाउन्स, अलग अलग शहरों में, ज़रूरी नहीं अपने ही शहर में कहीं भी घूमूंगी, कहीं भी स्ट्रेंज टाउन्स में जाके आधी रात को होटल में शराब पीऊंगी। It is I who laugh, ये मैं हूँ जो हंसूंगी, हंसती हूँ। It is I who make love, ये मैं हूँ जो मोहब्बत करती हूँ। एंड then, और फिर फील शेम, शर्मिंदगी महसूस करती हूँ। It is I who lie dying, मैं हूँ जो पड़ी हुई हूँ, मर रही हूँ। With a rattle in my throat, मेरे गले में एक शोर है। ये रैटल खड़खड़ की आवाज़ होती है, तो जब व्यक्ति मर रहा होता है, उसके गले से प्राण निकल रहे होते हैं, तो खड़खड़ की आवाज़ होती है। तो आ, मैं हूँ, मर रही हूँ, अपने मेरे गले से आवाज़ आ रही है। I am a sinner, मैं एक पापी हूँ। I am a Saint, मैं एक संत भी हूँ। I am the beloved, मैं किसी की प्रियतमा हूँ। एंड the betrayed, मैं वो हूँ जिसने धोखा खाया है। I have no Joyce, मेरे पास ऐसी कोई खुशियाँ नहीं हैं, that are not yours, जो तुम्हारी ना हो। नो एक्स, ऐसे कोई दर्द नहीं है, who are not yours, जो तुम्हारे ना हो। I too call myself I, मैं भी अपने आप को आई कहूँगी, यानी मेरा भी कोई अस्तित्व है।
तो वो कहना ये चाहती हैं कि मैं भी वो सारे काम कर सकती हूँ जो तुम करते हो। जैसे पुरुष एक सिनर भी होता है, पापी भी होता है, संत भी होता है, या एक मर्द के जैसे जॉयज होते हैं, खुशियाँ होती हैं, गम होते हैं, तो वो सब एक औरत के भी होते हैं, इक्वली होते हैं। तो यहाँ पर वो एक इक्वलिटी एस्टेब्लिश करना चाहती हैं औरतों और मर्दों के बीच कि जो फीलिंग्स मर्दों की हैं या जो काम मर्द कर सकते हैं वो सारे काम औरतें कर सकती हैं। वही फीलिंग्स, वही जॉयज उनके भी होते हैं, वही गम भी उनके होते हैं। उनको जब चोट लगती है तो उनको भी दर्द होता है, है ना। जो बोलते हैं लोग उनको तो महसूस नहीं होता कि भाई किसने कितना हर्ट किया औरतों को। जब आपने कोई बात बोली तो उसको कितना बड़ा ज़ख्म लगा, जो आपके शब्द हैं कितने चुभे। तो वही बात ये कहना चाहते हैं कि भाई हमें भी दर्द होता है, हम भी महसूस करते हैं, है ना। सारे गम और खुशियाँ जो आपको महसूस होते हैं वो हमें भी महसूस होते हैं। तो एक इक्वलिटी के नोट पर ये पोइम ख़त्म होती है और मैं वीडियो भी यहाँ ख़त्म करूँगी। धन्यवाद।